नमस्कार मैं हूं मंदर नाज और आप देख रहे हैं राज तकनीज मैं समय आजम गड़ों बताते हैं कि आजम गड़ोग सभा के चुनाओ 25 माई को है और आज परचाद आखिला धर्मंदर यादुजी का बताते हैं कि उत्तर प्रदेश में स्वेलेश्व विवान पार्टी समय आजम पार्टी का गड़बंदन है और इंडिया गड़बंदन के ता हमारा साथ हैं संजे राजबर एडबेकर साब हैं इसे बात करेंगे कि राजबर क्या ओड़ देगा धर्मंदर यादों के कि निरुवा के तरफ जाएगा तो संजे जी राजटिक में चलिए आपके परमिंदन के घ्लति हो गई थी हम लोगों से भूल हो गई थी इसलिए चुनाव हार गए थे लेकिन हारे नहीं थे परसासन हरवाया था और जीते हैं चुनाव तो संजेज हमरा एक सवाल एक उम्परकास राजबर भी आएंगे और कहां कि भईया आपको निरवा कोड़ देना क्यों कि उनका गडवन्दन भास भास है तो फिर राजबर आपकी तरफ जाएंगे महंदर राजबर की तरफ चैसंजर राजबर की तरफ अगिन रवा की तरफ चले जाएंगे उम्परकास राजबर को पाकी देखियो उम्परकास राजबर वाली बात है तो उनकी तो मैं बात करना ही छोड़ दिया हूँ अब रह गई राजभर विकास को देख करके ओठ देगा कि मतलब हमारा विकास कैसे होगा और क्यों होगा क्योंकि यहां पे जब मेरे पास लोग फून करते हैं कहते हैं कि सिपाही हमारा सुनता नहीं है और जो है कि दरोगा हमारा सुनता नहीं 첫rande कुछ लोड तो बहुत तो सिर्ट केshore होगी यॉ الصिट का प mujer हमारा काम है अपने लोगों को वोट दिल्वा करके किसी भी तरह से धर्मिंदर यादव को संसत बना कर यहां से दिल्ली भेजना कुछ नहीं विकास हुआ है खाली एक को विकास हुआ है भारती जनता पार्टी को सरम नहीं आ रही है कि 10 साल में 5 किलो गल्ला 12 सव रुपया के गय सिलेंडर पर पका करके खा करके इस लुह में सूलाने का काम कर रही है भारती जनता पार्टी यहीं एक को ठिब विकास नहीं नजरा रहा है और कोई भी कास नहीं नजरा रहा है तो यह बता है कि जब वंपर गास जब आप राजबर वस्ती में जाएंगे तो क्या कहा है यह कि निरववा को वड़ देना है हम तो देखिए अपने हमारा समाज जागरूप हो चुका है और हमारा समाज जागरूप हो चुका है और जिता करके दिल्ली भेजने का काम करेगा हम लोग ओट दूसरे के लिए नहीं मांग रहे हैं हम लोग विकास के लिए विकास होना चाहिए इस समाज का विकास के नाम पर ओट मांग रहे हैं क्योंकि यहां पर जब अगर धर्मिंदर यादो जी जाते हैं समाजवादी पार्टी की सरकार बन जाती है तो सिपाही दरोगा बाबू चफरासी आजी डियाजी कलटर आयस पीसी ए डियम एच डियम समाजवादी सरकार में नजर आते थे जब से दस साल हो गया भाजवा का सरकार आई है तब से हर पर्चवाद लीक हो जा रहा है वो सब लीक हो जा रहा कोई बचावचा थोड़े लहाएं हम लोग देखिये उस लायक नहीं है अभी हमारी आउकाद देखा जा तो हम लोग महापरधानी लड़ने के हैसियत में नहीं हैं तो हम सांसादी कहां से लड़ेंगे लड़ पाएंगे इसलिए जो है नहीं अभी आइसी कोई बात नहीं होई है अभी आइसी कोई बात नहीं हमसे होई है अब 2024 बीत जाएगा उसके बाद 27 की तैयारी की जाएगी तब फिर 27 में जरूर समझवादी से गडवंदन रहा तो हम लोगों को मोका जरूर मिलेगा आपके क्या रहा है कि में जरूर के एक से खब्रकली राश्टेक्निट चनल देखते रहें कि जरूर है कि जरूर को अभी जरूर करूर के से बादी देखते लूर आपके के घर देखते नहीं है